हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम कुछ ऐसे adjectives और adverbs के बारे में पढ़ेंगे जिनको जब हम यूज़ करते हैं तो वो हमें काफ़ी कंफ्यूज करते हैं, क्योंकि वो देखने में एक जैसे लगते हैं। तो ऐसे adjectives और adverbs के बारे में हमने पहले भी एक वीडियो में पढ़ा था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ आई बटन पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो उसमें भी मैंने ऐसे ही adjectives और adverbs के बारे में बताया था जो काफ़ी कंफ्यूज करते हैं हमें जब हम इनको यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये उस वीडियो का पार्ट टू होगा। इसमें भी हम कुछ ऐसे adjective और adverbs के बारे में पढ़ेंगे जो देखने में एक जैसे लगते हैं और जब उनको हम यूज करते हैं तो हम गलती कर बैठते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का सबसे पहला शब्द just. ठीक है, तो just और justly इनको हम कैसे यूज करेंगे? क्या हम दोनों को adjective के रूप में यूज कर सकते हैं या किसको adverb के रूप में यूज करेंगे, किसको adjective के रूप में यूज करेंगे? तो देखिए, ये एग्जाम्पल है, he was given a just punishment. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पनिशमेंट है, ये नाउन है और इस नाउन से पहले ये just वर्ड यूज किया गया है। तो जब भी हम किसी वर्ड को नाउन से पहले यूज करते हैं और वो शब्द उस नाउन को मॉडिफाई करे तो वो शब्द क्या होता है, वो adjective होता है। तो यहाँ पर ये just एक adjective की तरह यहाँ पर काम कर रहा है। ठीक है, तो इस सेंटेंस में just क्या है, एक adjective है। जब हम just को एक adjective की तरह यूज करते हैं तो इसका मीनिंग होता है इन अकॉर्डेंस विद justice और the law. मतलब जब कोई काम justice या लॉ के अकॉर्डिंग किया जाता है तो वहाँ पर हम just adjective का यूज करते हैं। जब हमें इसी मीनिंग के लिए अगर adverb की ज़रूरत है तो हम justly शब्द का यूज करते हैं adverb के रूप में। जैसे एग्जांपल देखिए, he was justly punished for his crimes. उसे उसके क्राइम्स के लिए पनिश किया गया। कैसे पनिश किया गया? justly. ठीक है, तो यहाँ पर justly एक adverb है और इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग भी वही है जो adjective का था, इन अकॉर्डेंस विद justice और लॉ। मतलब उसको पनिश किया गया लॉ के अकॉर्डिंग या justice के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर ये adverb है। तो हम just को एक adjective की तरह यूज करते हैं और just को हम, जो justly है उसको हम एक adverb की तरह यूज करते हैं। दोनों का मीनिंग लगभग सेम होता है। दोनों को ही इन अकॉर्डेंस विद justice या इन अकॉर्डेंस विद लॉ की सेंस में यूज किया जाता है। उसके बाद है कि हम just को एक adverb की तरह भी यूज कर सकते हैं। तो अभी तो हमने क्या देखा था कि just को हम adjective की तरह यूज करते हैं और जब हम adverb बनाएंगे तो justly बन जाएगा। ठीक है, जब just और justly को जब हम यूज करते हैं तो दोनों का ही meaning in accordance with justice या इन अकॉर्डेंस विद लॉ होता है। लेकिन होता क्या है कि हम just को adverb की तरह भी यूज करते हैं। जब हम just को adverb की तरह यूज करते हैं तो इसके कई मीनिंग्स होते हैं, मतलब हम कई अर्थों में इसको adverb की तरह यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहला है कि हम just को जब adverb के रूप में यूज करते हैं तो उसको हम ए शॉर्ट टाइम एगो की सेंस में यूज करते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए, he has just gone out. तो यहाँ पर just एक adverb है और यहाँ पर just का मतलब है ए शॉर्ट टाइम एगो, मतलब वो बाहर गया है। कब गया है? Just. Just का मतलब है ए शॉर्ट टाइम एगो। तो इस तरह से हम just को ए शॉर्ट टाइम एगो की सेंस में यूज कर सकते हैं।
जब हम JUST को इस तरह से यूज़ करते हैं तो JUST की सेंटेंस में जगह हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में होती है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो ये हैज़ है ये हेल्पिंग वर्ब है इस सेंटेंस में और गोन है ये मेन वर्ब है। हमने यहाँ JUST को हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में रखा है। तो पहला तो ये था कि हम JUST को जब adverb के रूप में यूज़ करेंगे तो इसको हम ए शॉर्ट टाइम एगो की सेंस में यूज़ करते हैं। दूसरा है कि हम JUST को राइट नाउ की सेंस में भी यूज़ करते हैं, राइट नाउ। जैसे I am just changing my clothes, मैं अपने कपड़े चेंज कर रहा हूँ। Just, just means right now. तो यहाँ पर JUST का मतलब है राइट नाउ। यहाँ पर भी जब हम JUST को राइट नाउ की सेंस में यूज़ करते हैं तो हम इसको हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में रखते हैं। नेक्स्ट है हम JUST को एज रिसेंटली एज के सेंस में भी यूज़ करते हैं। मतलब JUST को जब हम यूज़ करते हैं तो कई बार इसका अर्थ एज रिसेंटली एज भी होता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, I saw him just last week. तो यहाँ पर JUST एक adverb है और इसका मीनिंग है एज रिसेंटली एज। तो इस सेंटेंस का मीनिंग क्या हो गया? ये सेंटेंस है I saw him just last week. तो इस सेंटेंस का मीनिंग हो गया I saw him as recently as last week. ठीक है, तो इस तरह से हम JUST को एज रिसेंटली एज की सेंस में भी यूज़ करते हैं। इसके अलावा कई बार हम कुछ एक्सप्रेशंस यूज़ करते हैं जिसमें JUST का प्रयोग किया गया होता है, जैसे JUST after, just when. ठीक है, तो इन एक्सप्रेशंस में जो JUST है वो जो टाइम रेफर किया गया उस सेंटेंस में उस टाइम के साथ, उस टाइम के साथ closeness को एक्सप्रेस करता है। ठीक है, यहाँ पर जब हम JUST after या just when यूज करते हैं, मतलब JUST after मतलब soon after, just before means soon before. ठीक है, या एट द एग्जैक्ट मोमेंट। तो एग्जाम्पल देखिए, he left just when I came. तो यहाँ पर देखिए JUST के बाद व्हेन का प्रयोग किया गया है, तो just when means exactly at the moment. अब वो मोमेंट कौन सा था? जब मैं आया, मतलब वो चला गया जैसे ही मैं आया, तो जिस मोमेंट पे मैं आया उसी मोमेंट पे वो चला गया। ठीक है, तो यहाँ पर just when means at the exact moment, तो इस सेंस में यहाँ पर JUST का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट देखिए, I saw him just after the movie. मैंने उसको देखा, कब देखा? JUST after the movie, मतलब soon after the movie. तो यहाँ पर just after means soon after. Next है, हम JUST का प्रयोग ओनली या स्कार्सली की सेंस में भी करते हैं। जैसे I have just ten rupees, तो यहाँ पर देखिए JUST एक adverb है और यहाँ पर इसका मतलब है only. It means I have only ten rupees. तो यहाँ पर JUST का प्रयोग ओनली के सेंस में किया गया है। यहाँ पर JUST का मतलब है ओनली। नेक्स्ट देखिए, I just want somebody to help me. तो यहाँ पर भी देखिए JUST का मतलब ओनली है। I just want somebody, it means I only want somebody. Next देखिए, we just caught the train when she phoned. तो यहाँ पर JUST को स्कार्सली की सेंस में यूज किया गया है। We just caught the train, it means we scarcely caught the train, अर्थात हमने ट्रेन पकड़ी थी तभी उसका फ़ोन आ गया। तो यहाँ पर JUST मीन्स स्कार्सली। तो इस प्रकार से हम JUST का प्रयोग ओनली या स्कार्सली के अर्थ में भी करते हैं। नेक्स्ट है, JUST का मीनिंग कई जगह पे एग्जैक्टली भी होता है। एग्जैक्टली, जैसे it is just five o'clock, तो it means it is exactly five o'clock.
Just का प्रयोग हम कई बार adjective को एम्फेसाइज करने के लिए भी करते हैं, जैसे you are just beautiful, तो यहाँ पर just के माध्यम से ब्यूटीफुल adjective को एम्फेसाइज किया जा रहा है। तो इस तरह से हम just को एक एम्फेसाइजर के रूप में भी यूज करते हैं। नेक्स्ट है लेट। तो लेट जो वर्ड होता है ये adjective भी होता है और adverb भी होता है। ये लेट जो वर्ड होता है ये अर्ली का अपोजिट होता है। The adverb late has a similar meaning to the adjective late. अर्थात लेट को जब हम adjective या adverb की तरह यूज करते हैं तो दोनों का मीनिंग सेम होता है। ठीक है, the word lately means recently, लेकिन लेटली एक अलग adverb है, लेटली एक अलग adverb है और लेटली को जब हम adverb की तरह यूज करते हैं तो इसका मीनिंग होता है रिसेंटली। ठीक है, एक बार फिर से समझिए। देखिए लेट जो वर्ड होता है, ये वर्ड, ये वर्ड adjective भी होता है और adverb भी होता है। ठीक है, ये adverb भी होगा और ये adjective भी होगा, और adjective और adverb दोनों ही तरह से जब इसको यूज करेंगे तो इसका मीनिंग सेम होता है। एक लेटली अलग वर्ड होता है, लेट के साथ अगर हम एल वाई लगा दें, L A T E L Y, तो ये एक अलग वर्ड हो गया और इसका मतलब होता है रिसेंटली। ठीक है, तो एग्जाम्पल देखिए, जैसे you are late, तो यहाँ पर लेट एक adjective है, you are late, आप लेट हो, यहाँ पर लेट adjective है। क्यों adjective है? क्योंकि पहली बार तो हमने इसको देखिए इस लिंकिंग वर्ब के बाद यूज़ किया गया, तो जो भी मतलब लिंकिंग वर्ब के बाद हम adverb तो यूज़ करते नहीं है, adjective यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये adjective है, इसको लिंकिंग वर्ब के बाद यूज़ किया गया। दूसरा ये जो लेट वर्ड है ये हमें इस प्रोनाउन को मॉडिफाई कर रहा है, ये प्रोनाउन you. तो जब भी कोई वर्ड किसी नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई करता है तो वहाँ पर वो adjective होता है, तो यहाँ पर ये लेट एक adjective है। लेकिन नेक्स्ट देखिए, the movie started late, movie जो है लेट शुरू हुई, तो यहाँ पर ये लेट जो है ये एक adverb है, ये इस स्टार्ट वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है। नेक्स्ट देखिए, she developed a very strange habits lately. अब यहाँ पर देखिए लेटली adverb को यूज़ किया गया, तो लेकिन यहाँ पर जो लेटली का है, मतलब है, जो अर्थ है वो है recently. She has developed very strange habits lately, it means she has developed very strange habits recently. तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो यहाँ पर लेट adjective और लेट जो adverb है इनका मीनिंग सेम है, ठीक है, लेकिन लेटली इसका मतलब अलग होता है, लेटली मीन्स होता है रिसेंटली। नेक्स्ट है लाउड। लाउड को हम adjective के रूप में यूज करते हैं तो ये किसी नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई करता है, जैसे there was a loud noise, तो यहाँ पर ये नॉइज़ नाउन है और इसको मॉडिफाई करने के लिए इस लाउड वर्ड को यूज़ किया गया है। अब क्योंकि नाउन जो ये नॉइज़ है ये एक नाउन है और नाउन को मॉडिफाई करने वाले सारे शब्द adjectives होते हैं, तो यहाँ पर ये क्योंकि यहाँ पर जो लाउड है ये एक नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, तो इसलिए लाउड यहाँ पे क्या हो गया, adjective. तो लाउड को हम adjective की तरह यूज करते हैं।
दूसरा, हम लाउड को कपड़ों के बारे में बताने के लिए भी यूज करते हैं। मान लीजिए किसी ने कोई बहुत ही ब्राइट कलर्स के कपड़े पहन रखे हैं, ठीक है, बहुत ही ब्राइट कलर के और जो बहुत ही अनप्लीजेंट लग रहे हैं, या कोई ऐसे कपड़े पहन रखे हैं जिनके ऊपर बहुत ही स्ट्रॉन्ग पैटर्न्स बने हुए हैं और वो बहुत ही अनप्लीजेंट, देखने में बहुत ही अनप्लीजेंट लग रहे हैं, तो हम ऐसे क्लोथ्स को हम लाउड कहते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए, you should not wear anything too loud for a job interview. आपको जॉब इंटरव्यू पर कुछ ऐसा नहीं पहनना चाहिए जो बहुत ही लाउड हो। लाउड का मतलब कुछ ऐसे कपड़े जो बहुत ही ब्राइट कलर्स के हों या जिसके ऊपर स्ट्रॉन्ग पैटर्न्स बने हुए हों। तो कपड़ों के लिए हम लाउड वर्ड का यूज करते हैं एक adjective की, एक adjective के रूप में। तो जब कपड़ों से पहले हम लाउड वर्ड को यूज करते हैं adjective के रूप में, तो इसका मतलब वो ऐसे कपड़े जिनके ऊपर बहुत ही स्ट्रॉन्ग पैटर्न्स बने हुए हैं या जो बहुत ही ब्राइट कलर्स के हैं, और इतने ब्राइट कलर्स के या इतने स्ट्रॉन्ग पैटर्न्स वाले कपड़े जो देखने में बहुत ही अनप्लीजेंट से लग रहे हैं, प्लीजेंट नहीं लग रहे हैं। दूसरा, हम लाउड को एक adjective की तरह किसी पर्सन्स के लिए भी यूज करते हैं। मान लीजिए कोई पर्सन्स हैं और वो ज़ोर ज़ोर से हंस रहे हैं, ज़ोर ज़ोर से बातें कर रहे हैं, और इससे क्या होता है कि दूसरे का ध्यान अट्रैक्ट हो रहा है उनकी तरफ, ठीक है, वो दूसरे का ध्यान जो है खींच रहे हैं, तो ऐसे लोगों को भी हम लाउड कहते हैं। जैसे the man at the restaurant were very loud. Restaurant में जो मैन थे वो बहुत ही लाउड थे। लाउड का मतलब वो ज़ोर ज़ोर से बातें कर रहे थे, ज़ोर ज़ोर से हंस रहे थे। तो यहाँ पर लाउड एक adjective है, और adjective है क्योंकि लिंकिंग वर्ब के बाद देखिए यूज हो रहा है, ठीक है। और ये जो लाउड यहाँ पे वर्ड है ये adjective है, तो पहला तो हमने किस तरह से जस्टिफाई किया इसको कि ये लिंकिंग वर्ब के बाद यूज हो रहा है। दूसरा ये जो लाउड वर्ड है ये किसी नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। किस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है? मैन को, ठीक है। तो यहाँ पर ये adjective है। जब हम लाउड को अगर हमें मतलब इस सेंस में अगर हमें adverb चाहिए तो हम लाउडली adverb यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन लाउडली को जब आप adverb की तरह यूज करते हैं तो इसको अक्सर हम वर्ब के बाद रखते हैं। जैसे don't talk loudly, you will make the whole street, you will wake the whole street. तो यहाँ पर जो लाउडली है ये एक adverb है, और यहाँ पर देखिए मेन वर्ब के बाद इसको रखा गया है। तो लाउड एक adjective होता है। लाउड को हम कैसे यूज करते हैं किसी नाउन या प्रोनाउन को रेफर करने के लिए, पहली बात तो हमें ये ध्यान रखना है। दूसरा, हम क्लोथ्स और पर्सन्स के लिए भी हम लाउड वर्ड यूज करते हैं। कैसे करते हैं ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर ही दिया है, ठीक है। अगर आपको adverb चाहिए तो फिर आपको लाउडली adverb यूज करनी पड़ेगी। नेक्स्ट है लो। देखिए the word low is both an adjective and an adverb. जो वर्ड लो होता है, लो, ये adjective भी होता है और adverb भी होता है। जैसे a low bridge, a low voice. तो अगर ये मैं फ्रेज लिखूँ कहीं भी, a low, a low bridge, a low voice, तो अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो लो वर्ड है यहाँ पर इस ब्रिज को मॉडिफाई कर रहा है, यहाँ पर जो लो वर्ड है ये इस वॉइस को मॉडिफाई कर रहा है। ब्रिज और वॉइस दोनों नाउन्स हैं, तो क्योंकि यहाँ पर लो वर्ड किसी नाउन को मॉडिफाई कर रहा है तो यहाँ पर लो वर्ड क्या हो गया, एक adjective हो गया।
As an adverb it means close to the ground और the bottom of something. जब हम इसको adverb की तरह यूज करते हैं तो इसका इसका मतलब होता है क्लोज टू द ग्राउंड और the bottom of something. Means close to the ground, close to the ground या close to the bottom of something. जैसे एग्जाम्पल देखिए, he bent low to touch my feet. वो मेरे पैर छूने के लिए झुका। कैसे झुका? Low means close to the ground, ground की तरफ, ज़मीन की ओर झुका, नीचे झुका। तो यहाँ पर लो जो है ये एक adverb है। नेक्स्ट देखिए, she stooped low to look under the bed, to look under the bed. तो बेड के नीचे देखने के लिए वो स्टूप्ड लो, वो झुका नीचे। तो यहाँ पर लो क्या है? यहाँ पर भी एक adverb है। तो हम adjective और adverb दोनों की तरह ही हम मतलब लो को यूज कर सकते हैं। हम लो को adjective के रूप में भी यूज कर सकते हैं, adverb के रूप में भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है मोस्ट और मोस्टली। देखिए, most is a superlative of much. जो मोस्ट होता है वो मच का सुपरलेटिव होता है। And is used to form superlative adjectives and adverbs. और इसका प्रयोग सुपरलेटिव adjectives और adverbs को फॉर्म करने के लिए किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, we shall most probably never meet again. तो यहाँ पर देखिए ये प्रोबेबली एक adverb है, इस adverb से पहले मोस्ट को यूज किया गया है। He is the most intelligent boy in the class. तो यहाँ पर इंटेलिजेंट adjective है, इससे पहले मोस्ट को यूज़ किया गया है। तो इस तरह से हम मोस्ट का प्रयोग adjective और adverb से पहले उनको सुपरलेटिव बनाने के लिए यूज करते हैं। In a formal style most can be use to mean very. हम मोस्ट का प्रयोग वेरी की जगह भी करते हैं कई बार, जैसे you are a most you unusual person. तो यहाँ पर मोस्ट को वेरी की जगह यूज़ किया गया है। यहाँ पर इस सेंटेंस का मतलब है you are a very unusual person. Mostly means mainly. जब हम मोस्ट के साथ एल वाई लगा देते हैं तो ये adverb बन जाती है, ठीक है। और इसको जब हम यूज़ करते हैं तो इसको हम मेनली की सेंस में यूज़ करते हैं। जैसे my friends are mostly non smokers, मेरे जो फ्रेंड्स हैं वो मोस्टली नॉन स्मोकर्स हैं, नॉन स्मोकर्स हैं। तो यहाँ पर मोस्टली का मतलब क्या है? Mainly. My friends are mainly non smokers. इसके अलावा मोस्ट को हम कई बार adverb से पहले और कई बार क्या होता है कि नाउन से पहले भी यूज़ करते हैं। जैसे जैसे यहाँ पे देखिए, अगर हम कहते हैं मोस्ट ऑफन, तो यहाँ पर ऑफन adverb है, इससे पहले मोस्ट का यूज़ किया गया है। यहाँ पर देखिए इन मोस्ट केसेस, तो यहाँ पर इसको एक adjective की तरह यूज़ किया गया है क्योंकि ये केसेस, केसेस जो है ये नाउन है और इस नाउन को मॉडिफाई करने के लिए यहाँ पर मोस्ट का यूज़ किया गया है। तो इस तरह से हम इसको नाउन से पहले भी एक प्योर adjective की तरह यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है प्रेटी। देखिए as an adjective pretty means pleasant to look at. जब हम adjective की तरह, जब हम प्रेटी का प्रयोग एक adjective की तरह करते हैं तो हम इसको प्लीजेंट टू लुक एट इस सेंस में करते हैं। मतलब अगर हम किसी को देखने में अगर हमें सुकून पहुंच रहा है, हम, हमें कोई चीज़ हम देख रहे हैं और उस चीज़ को देखने के बाद हम बहुत ही प्लीजेंट फील कर रहे हैं, तो हम इस सेंस में प्रेटी का यूज़ करते हैं। जैसे the hat you are wearing is pretty.
कि जो हैट तुम पहने हुए हो वो बहुत ही प्रेटी है। प्रेटी, यहाँ पर देखिए प्रेटी एक adjective है क्योंकि इसको लिंकिंग वर्ब के बाद यूज़ किया गया है, पहला पॉइंट तो ये है। और ये प्रेटी जो है जब इसको लिंकिंग वर्ब के बाद यूज़ किया गया है और ये एक adjective का काम कर रहा है यहाँ पर, तो जाहिर सी बात है किसी नाउन को मॉडिफाई कर रहा होगा। अब किस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है वो उस सेंटेंस में जरूर मिलेगा। तो यहाँ पर ये किस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, हैट को, ठीक है। तो the hat you are wearing is pretty. अब यहाँ पर प्रेटी को देखिए किस सेंस में यूज़ किया गया, इस सेंस में जैसे मैंने आपको बताया था। जैसे अगर मैं कोई किसी पर्सन को देखता हूँ और वो हैट पहने हुए और मैं कहता हूँ कि भाई the hat you are wearing is pretty, कि आपने जो हैट पहन रखी है वो बहुत ही प्रेटी है, it means जब मैं इस हैट को देख रहा हूँ तो मैं, मुझे बहुत ही सुखद लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है उसको। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मैं उसकी हैट को देख रहा हूँ तो मैं बहुत ही प्लीजेंट फील कर रहा हूँ, ठीक है, मुझे बुरा नहीं लग रहा, मुझे वो हैट उसकी बहुत ही सुंदर लग रही है। तो इस सेंस में हम प्रेटी को एक adjective की तरह नाउन को, नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। अगर हम प्रेटी को एक adverb की तरह यूज़ करते हैं तो यह adverb ऑफ डिग्री बन जाती है और इसका मीनिंग होता है रादर। रादर का जो मीनिंग होता है और प्रेटी का जो मीनिंग होता है वो लगभग सेम होता है जब प्रेटी को एक adverb की तरह यूज़ किया जाता है। जब हम प्रेटी को एक adverb की तरह यूज़ करते हैं तो इसका मीनिंग होता है क्वाइट बट नॉट एक्सट्रीमली, ठीक है। क्वाइट की सेंस में हम इसको यूज़ करते हैं, लेकिन जब हम इसको adverb की तरह यूज़ करते हैं तो इसका मीनिंग क्वाइट तो होता है लेकिन एक्सट्रीमली नहीं हो सकता। एग्जाम्पल देखिए, I am getting pretty fed up, यहाँ पर प्रेटी एक adverb है। I am pretty sure that it was her, तो यहाँ पर ये जो प्रेटी है ये भी adverb है, ठीक है। यहाँ पर I am pretty sure it means I am quite sure but not extremely sure, ठीक है। क्वाइट श्योर, मैं बिल्कुल श्योर हूँ लेकिन मैं ज़्यादा श्योर नहीं हूँ, I am not extremely sure, I am quite sure. अगर हम प्रेटी के साथ एल वाई जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है प्रेटीली, लेकिन जब हम प्रेटी के साथ एल वाई जोड़ते हैं तो वाई ड्रॉप कर देते हैं हम, ठीक है। तो जैसे मैंने लिखा प्रेटी और इसके साथ अगर मैं एल वाई लगाऊंगा तो मैं ये जो वाई है इसको ड्रॉप कर दूंगा, ठीक है, इसको ड्रॉप कर दूंगा और इसकी जगह मैं आई लगा दूंगा, तो ये हो गया प्रेटी और आई और फिर एल वाई लगाते हैं, प्रेटीली बन जाता है ये। तो जब हम प्रेटीली को एक, अ, प्रेटीली वर्ड यूज़ करते हैं तो इसको हम adverb की तरह यूज़ करते हैं, ठीक है। और जब हम प्रेटीली वर्ड को adverb की तरह यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है इन ए प्रेटी वे। एग्जाम्पल देखिए, she is not dressed prettily, it means she is not dressed in a pretty way. तो अगर हमें इन, इन ए प्रेटी वे की सेंस देनी हो तो हम प्रेटली, प्रेटीली adverb का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है she danced prettily, it means she danced in a pretty way. तो इस तरह से हम प्रेटी को एक adjective की तरह भी यूज कर सकते हैं और adverb की तरह भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। और प्रेटीली एक अलग adverb भी होती है। जब हम प्रेटी को एक adjective की तरह यूज करते हैं तो ये किसी नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई करेगा, ठीक है, जाहिर सी बात है ये तो। लेकिन जब हम प्रेटी को ही अगर adjective, अ, adverb की तरह यूज करते हैं तो वो adverb जो होती है वो adverb ऑफ डिग्री होती है। मतलब ये जो प्रेटी वर्ड है ये एक डिग्री को रेफर करता है और उस समय इसका मीनिंग जो होता है वो रादर के समान होता है, रादर।
और उस समय इसका मीनिंग होता है वो क्वाइट होता है, क्वाइट, लेकिन एक्सट्रीमली, एक्सट्रीमली का बोध नहीं कराता, क्वाइट का बोध कराता है। ठीक है, जैसे I am get, I am getting pretty fed up या I am pretty sure it was her. तो यहाँ पर जो प्रेटी और जो ये यहाँ पर जो प्रेटी वर्ड है ये adverbs हैं दोनों सेंटेंसेस में, और दोनों ही सेंटेंसेस में ये प्रेटी जो है इसका मतलब क्वाइट है। I am getting pretty fed up, इसका मतलब I am getting quite fed up. ठीक है, लेकिन not extremely fed up. I am pretty sure, it, it means I am quite sure, not I am extremely sure. ठीक है, नॉट, तो यहाँ पर नॉट एक्सट्रीमली की सेंस में इसको यूज़ नहीं करते हैं हम, हम इसको क्वाइट की सेंस में यूज़ करते हैं जब हम प्रेटी को adverb की तरह यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हमें ये कहना हो कि कोई काम बहुत ही प्रेटी तरीके से हुआ, इन ए प्रेटी वे, तो हम प्रेटीली यूज़ करते हैं, प्रेटीली। नेक्स्ट देखिए क्विक और quickly. Quick adjective means happening और done at a great speed. जब कोई कार्य बहुत ही मतलब ग्रेट स्पीड से होता है, बहुत ही ज़्यादा स्पीड से होता है, या कोई कार्य बहुत ज़्यादा स्पीड से किया जाता है, तो वहाँ पर हम adjective की तरह जो है adjective के रूप में क्विक वर्ड का यूज़ करते हैं। या कोई ऐसा काम जो बहुत ही शॉर्ट टाइम तक चला, ठीक है, जिसका अस्तित्व बहुत ही शॉर्ट टाइम तक रहा, तो वहाँ पर भी हम क्विक को adjective की तरह यूज़ कर सकते हैं। जैसे it was a quick journey, यह एक बहुत ही क्विक जर्नी थी। तो यहाँ पर देखिए क्विक, क्विक किसको मॉडिफाई कर रहे हैं, इस जर्नी वर्ड को। जर्नी वर्ड क्या है, एक नाउन है। तो यहाँ पर क्योंकि नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, यहाँ पर ये क्या है, adjective है। अब ये कैसे adjective है देखिए, मैं कह रहा हूँ it was a quick journey, यह एक बहुत ही क्विक जर्नी थी। इसका मतलब है ये जो जर्नी थी ये बहुत ही शॉर्ट टाइम थी, ठीक है, ये ज़्यादा लंबे टाइम तक नहीं चली, ये एक शॉर्ट टाइम चली। नेक्स्ट देखिए, I had a quick coffee, I had a quick coffee and left the house. मैंने कॉफ़ी ली और घर से चला गया, लेकिन मेरी जो कॉफ़ी थी ये क्विक कॉफ़ी थी। तो पहली बात तो ये क्विक वर्ड जो है ये कॉफ़ी नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, तो यहाँ पर ये adjective है। तो क्विक कॉफ़ी का क्या मतलब हुआ? क्विक कॉफ़ी का मतलब है कि ये जो कॉफ़ी पीने का जो काम है ये बहुत ही ग्रेट स्पीड से हुआ, मैंने बहुत स्पीड से कॉफ़ी पी, तो I had a quick coffee. उसके बाद है क्विकली। क्विकली को हम adverb की तरह यूज करते हैं और मोस्टली इसका प्रयोग जो adverb ऑफ मोमेंट होती है उनके साथ किया जाता है। जैसे आई वेंट देयर क्विकली, ठीक, आई वेंट देयर क्विकली, तो यहाँ पे मोमेंट का बोध हो रहा है क्योंकि जो वेंट वर्ब है ये एक मोमेंट का बोध कराती है, तो यहाँ पे देखिए क्विकली adverb का यूज किया गया। नेक्स्ट देखिए we bought it quickly before someone else could, तो यहाँ पर देखिए क्विकली adverb का यूज़ किया गया है, लेकिन यहाँ पर जो वर्ब है वो मोमेंट का बोध नहीं करा रही है, ठीक है, ये चीज़ देखनी है। लेकिन जो adverb ऑफ जो, आ, जो वर्ब ऑफ मोमेंट होती है उनके बाद हम क्विकली ही यूज करते हैं, लेकिन जो दूसरी वर्ब्स होती हैं उनके बाद हम क्विकली भी यूज कर सकते हैं और क्विक का प्रयोग भी कर सकते हैं, क्विक। तो यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं वी बॉट इट क्विक, ठीक है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है राइट और राइटली। देखिए as an adverb right means just या एग्जैक्टली। जब हम राइट वर्ड को एक adverb की तरह यूज करते हैं तो इसका मीनिंग होता है जस्ट या एग्जैक्टली। एग्जाम्पल देखिए, she arrived right after breakfast, तो यहाँ पर देखिए राइट एक adverb है, तो इसका मतलब क्या हुआ, सी वा she arrived right after breakfast, तो it means she arrived just after breakfast या she arrived exactly after breakfast.
The snowball hit me right on the nose, तो यहाँ पर भी राइट एक adverb है, तो यहाँ पर राइट को किस सेंस में यूज़ किया गया है? Just और एग्जैक्टली। जैसे the snowball hit me right on the nose, तो right on the nose means exactly on the nose. Next देखिए, turn the gas right down, turn the gas right down, तो यहाँ पर देखिए राइट को एक adverb की तरह यूज किया गया है। यहाँ पर राइट डाउन का मतलब क्या हुआ? Just down. नेक्स्ट देखिए, right and rightly can both be use to mean correctly. अगर हमें करेक्टली की सेंस कहीं पर देनी हो तो हम राइट और राइटली दोनों का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन ध्यान क्या रखना है, ध्यान ये रखना है कि right is only used after verbs, कि राइट का प्रयोग हमेशा verbs के बाद करना है। जब आप करेक्टली की सेंस में आप राइट और राइटली दोनों का यूज करना चाहते हैं तो दोनों का यूज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर आप वर्ब से पहले यूज कर रहे हैं तो आपको राइटली यूज करना है, और वर्ब के बाद यूज कर रहे हैं तो राइट वर्ड का यूज करना है। एग्जाम्पल देखिए, Kamal was not coming, Kamal नहीं आ रहा है, you guessed right. ठीक है, तो यहाँ पर राइट एक adverb है, क्योंकि हमने वर्ब के बाद इसको यूज़ किया है तो हम इसको राइट यूज़ करेंगे। यहाँ पर हम राइटली वर्ड यूज़ नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, I rightly assumed that it serve use right. तो यहाँ पर देखिए ये अज्यूम वर्ब है, वर्ब से पहले यूज़ किया गया तो राइटली यूज़ किया गया। यहाँ पर देखिए ये राइट वर्ड यूज़ किया गया है यहाँ पे, तो यहाँ पर जो राइट है ये वर्ब के बाद यूज़ किया गया है। ठीक है, तो इसको हमने राइट यूज़ किया गया, तो इस केस में और इस केस में हम राइटली वर्ड यूज़ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, rightly is not possible here. तो कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video, happy learning, bye bye.